फ्रेंड्स नमस्कार देखिए बिहार, BPSC और बिबाद इस तीनों का बहुत ही गहरा संबंध है इसलिए इस विशेपर बातचीत भी उसी अस्तर से हम करेंगे आज 67th BPSC प्रेलिम्स की रिजल जैसे ही 17 नमंबर को जारी होती है उसके बाद से दिन प्रती दिन एक नए खुलासे होते जा रहे हैं रिजल्ट में धांदली को लेकर ब्रस्टाचार की जो सीमा है वो अपने चरम पर पहुँच चुकी है BPSC में इसलिए इस विशय पर हम गंभीरता पुर्वक बातचीत करेंगे आप सभी इसे ध्यान से शुने आज एक बड़ी संख्या में एस्टुदेंट्स BPSC पहुँचे थे बहुत बड़ी तादाद में एस्टुदेंट्स की जो एक डेलिगेशन टीम बनाई गई थी जिसमें तीन मेंबर थे वो आज एक ग्यापन सोपे हैं उस ग्यापन में क्या-क्या डिमांड रखे गए थे हम उस पर बातचीत करेंगे नमबर एक नमबर दो अध्यक्ष ने क्या आस्वासन दिया है इस पर भी बातचीत करेंगे नमबर तीन सरकार का CBI जांच के प्रती क्या रवया हो सकता है इस पर बातचीत करेंगे और फिर बात करेंगे कि आगे की क्या राह होगी एस्टुरेंट्स जो 68, 69 और आगे की BPSC की तैयारी कर रहे हैं अत्वा करेंगे एक एक कर हम हर टॉपिक पर बातचीत करेंगे इसलिए तिहान से इस वीडियो को सुने आप लोग और बहुत गंभीरता से इस विशय को लें क्योंकि ये बहुत छोटी बात बहुत छोटी बात नहीं है ये BPSC जैसी बड़ी इसलिए इस विशय को भी उसी हिसाब से लिया जाना चाहिए सरक पर स्टुडेंट्स क्यों आएंगे खास कर जो एक प्रतिष्टित सिबिल सर्विसेज की तयारी कर रहे हों सरक पर क्यों उतर रहे हैं ये बात बहुत गंभीरता से लिए जाने का विशय है इसलिए इसमें स इस्टुडेंट्स के ग्यापन में क्या क्या था देखिए सबसे पहला जो बिंदू था इनके ग्यापन में वो ये था कि रिजल्ट में धान्दली हुई है पीडिएफ से छेर चार किया गया है और कटफ बहुत जादे हैं दूसरा ये था कि OMR बाहर से भरवाये गए हैं इ उन्हें इस तरह का एक पेन दिया गया था जिसको बाद में एरेज किया जा सकता है और फिर से पुनह उनको OMR सीट परिक्षा के बाद निकाल कर भरवाया जाए और फिर जो है उसका manual चेकिंग किया जा सके जिसकी पुष्टी अध्यक्ष महोदे अपने बयान में भी करते ह हैं कि हम manual चेकिंग किये थे मार्क सीट में मार्क जितने students को दिये गए हैं और final answer की से मिलाने पर दोनों में students के कई सारे students के अंतर आये हैं तो ये बातचीत भी रखी गई थी फिर no question में आपत्ती जताई गई है उस question को भी रखा गया है ठीक है final answer की यानि जो final answer की result के दिन गया है कि आप परिक्षा से रिजल जारी होने से पहले दें तो अध्यक्ष ने कहा है कि ठीक है हम इसको 68th BPSC से लागू कर देंगे जो 67th BPSC मेंस की examination date है उसको बढ़ाये जाने की भी बातचीत की गई है परिक्षा नियंत्रक को हटाये जाने का प्रस्ताव भी रखा गया कि इस बिंदू पर आप नोटिस चारी करें और फिर बातचीत की गई है CBI जांच की जो पेपर लीक हुई थी मई में जो examination इसकी हुई थी BPSC 67th की उस पेपर लीक की CBI जांच की मांग की गई है और इसमें जो धांदली हुई है अभी अब प्रेलिम्स रिजल्ट में जिसक इन्होंने जांच की मांग की है और उत्तर में बदलाव की मांग की है अध्यक्ष के तरफ से क्या आस्वासन दिये गए हैं इसको भी थोड़ा सुन लीजे और एक चीज़ ध्यान रखेगा कि आज का जो ये students का जो प्रदर्शन था वहाँ पर एक तरह से कहें तो इसमें media coverage काफी अधिक थी इसलिए इसका प्रवाब जो है सरकार के उपर काफी परेगा नितिश कुमार और डिप्टी सियम इस पर काफी गंभीरता से इस विशे को लेंगे ऐसा मेरा मानना है students काफी संख्या में गए थे इसलिए इसका दवाब जो है सरकार के उपर परेगा और आयोग के उपर भी परेगा तो इन्होंने OMR भरने में जो धांदली पेन को लेकर जो बात हुई है उसको अध्यक्ष ने देखा है खुद भी उन्होंने पेन चला कर और कहा है कि ठीक है हम इस पर अपने अस्तर से इसको हम जांच करेंगे फिर रिजल्ट में धांदली और PDF में छेरचार को लेकर जो बातचीत सामने आई है उसके लिए उन्होंने कहा है कि ठीक है यदि सरकार चाहती है तो इसकी CBI जांच के लिए हम राजी है कर सकते हैं हम इसके लिए NOC दे देंगे OMR seat वाली बात हो गई फिर mark seat में जो difference आ रहा है final answer की से उस पर भी उन्होंने कहा है कि हम फिर से इसको check करवाएंगे और यदि ऐसा होता है तो result हम दुबारा प्रकाशित करेंगे 9 question पर जिस पर आपती दर्ज की गई है उसमें इन्होंने कहा है कि हम कल जो है उस question पैनलिस्ट को बुलाएंगे उन्होंने परिक्षानी अंतरक अमरेंदर कुमार को phone कर बताया है कि आप उन्हें बुलाएं कल और इसमें जो है जो सभी 9 question है उस पर उनसे कहा जाए कि इसको यदि या students के द्वारा जो आपती है यदि या सही है तो उसके बाद वो हमें बताएं final answer की के बारे में हमने बताया आपको कि 68 BPSC से इन्हेंने कहा है कि हम एक दिन पहले ही जारी कर देंगे final answer की और उसके बाद हम result publish करेंगे prelims परिक्षा का 67th मेंस की जहां तक बात है तो इन्होंने कहा है कि हम इसका date extend कर सकते हैं तो जिनका मेंस है वो यहां थोड़ा ध्यान देंगे परिक्षा नियंतरक को हटाये जाने को लेकर इन्होंने कहा है कि यह सरकार का विशय है मेरा नहीं है यह मेरे power में नहीं है इसलिए इस पर सरकार जो है अपना पक्ष रखेगी और यदि वो हटाना चाहे तो हटा सकते हैं क्योंकि परिक्षा नियंतरक काफी समय से लगभग 6-7 साल से वो एक ही जगा पड़े हुए है और इनको प्रमोशन भी दिया गया है तो किस आधार पड़ दिया गया है जबकि इन ही के समय में 67th BPSC पेपर लिख हुई है तो ये बहुत ही गंभीर विशह है और इस पर जांच कराया जाना चाहिए फिर नोटीस जारी करने की बात को लेकर इन्होंने कहा है कि किसी भी तरह से मीडिया में वो या तो बाइट दे देंगे या फिर नोटीसी जारी करें तो ये चला जाएगा मैटर और फिर पेपर लिख की CVI जांच जो है सरकार के अधिन आता है कि admit card में जो point number 3 है वहां लिखा हुआ है कि मानविये हस्तक्षे OMR में नहीं किया जा सकता है फिर अध्यक्ष महोदे ने मीडिया में कहा है कि हम manually checking करवाये थे जो लोग अच्छा प्रदर्शन किये थे परिक्षा में यानि जिनके marks बहुत आ रहे थे लेकिन उन लोगों ने किसी कारण वस अपना role number या फिर state code या फिर जो date of birth था ये अगर उन्होंने गलत भर दिया था तो उसको हमने सही करवा करके उनको pass कर दिया है क्योंकि वो अधिक number ला रहे थे ऐसा मैंने ही अध्यक्ष ने खुद कहा है मीडिया में तो manually checking की बात तो है ही नहीं जब admit card पे असपस्ट रूप से या लिखा गया है कि नहीं कर सकते हैं मानविय हस्तक छेप OMR seat में हो ही नहीं सकता है तो फिर ये एक जाच का विशे बनता है कि आप कैसे किस अस्तर से किस हिसाब से इसको कर रहे है क्या ये आपके अधिकार शेतर का विशे है कि कि CA student के mark sheet को आप निकाल कर ऐसे ही चेक करें तो ये सब बाते हैं अब हम यदि बात करें कि CBI जाच की तो CBI जाच होना चाहिए क्योंकि जो paper leak हुई थी ये बहुत छोटे छोटे जो अधिकारी हैं उनके द्वारा नहीं हुई थी ये एक बड़े अस्तर पर हुई थी या तो जहां जो प्रस्टन पत्र है सेट किया जाता है क्योंकि इस बात का एक खुलासा मैंने भी किया था और मैं आयोग को 67th BPSC Prelims परिक्षा से पहले ही mail किया था कि आपके जो प्रस्टन पत्र 64th BPSC Prelims परिक्षा के थे उसके लगभग 37 प्रस्टन उसका proof भी मैंने दिया था कि 37 प्रस्टन हू बहू option के साथ आपके match कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि कहीं न कहीं जो परिक्षा नियंत्रक है अमरेंद्रकुमार वो किसी ऐसे सेटर को लाते हैं जो BPSC आयोग में भी कोस्टन बनाते हैं और वो हू बहू कोस्टन BPSC को दे देते हैं जबकि वो परिक्षा ASI की थी लेवल 5 की थी और आप सभी जानते हैं Senior Deputy Collector और जो Deputy Superintendent of Police होता है और भी कई सारे ऐसे लेवल 9 के पोस्ट हैं वहां की परिक्षा और लेवल 9 की परिक्षा में बहुत जादे डिफरेंस है फिर भी उसी अस्तर के कोस्टन को 37 कोस्टन को जो है डाइरेक्ट 150 कोस्टन में डाला गया था options है तो ये भी एक जांच का विशय बनता है कि उस समय Examination Controller यदि ऐसा किये थे तो उन पर भी गंभीरता पुर्वक जांच होनी चाहिए और ये CBI जांच होनी चाहिए क्यों क्योंकि बिहार सरकार के अधीन जितनी भी जांच एजिंसियां है वो बिहार सरकार के अधीन काम करती है वो निस्पक्च जांच नहीं कर पाएगी क्योंकि BPSC आयोग में जितने भी बैठे हुए है अधीकारी वो सभी लगबग IIS अस्तर के होते हैं तो वहाँ पर IPS अस्तर के अधीकारी जांच नहीं कर पाएगे ठीक से वो तब हो पाएगा जब केंदर सरकार अपने IPSC अस्तर के अधीकारी से जांच करवाए यानि CBI से जांच करवाए तो ये एक बहुत गंभीर मामला मुझे लगा था उसके बाद यदि स्टुडेंट कोर्ट जाते हैं अगर आयोग ऐसा नहीं करती है और ये लोग प्रदर्सन करते हैं फिर प्रदर्सन से भी कुछ नहीं होता है कारवाई होगी अगर पुलिस जैसा कि हमने पहले भी देखा कि लाठी चार्ज हो जाती है और फिर सरकार जो है कहती है कि ठीक है हम ऐसा कर देंगे तो अगर इस सब के बाद अगर स्टुडेंट को हाई कोड जाना पड़ता है तो मामला जो है बहुत ही पिंचिदा हो जाएगा और इससे स्टुडेंट को तत्काल बहुत जादे रिलिफ नहीं मिलने वाली है क्योंकि हाई कोड में मामला बहुत धीरे चलता है फिर वहाँ पर सरकार अपनी जो है एडवाकेट जनरल को उतारती है कोई फाइदा नहीं है मुझे लग रहा है क्योंकि अब तक जो BPSC का इत्यास हमने देखा है वहाँ पर कई बार एस्टुडेंट्स हाई कोट गए है लेकिन फाइदा नहीं मिला है इसलिए और अगर मिला ऐसा चांस होना चाहिए जिससे कि हम नियाईपालिका में जाए सरकार इसे अपने अस्तर से जाच करवाए अगर सरकार खुद कहती है कि नहीं हम बहुत अच्छा प्रसासन चला रहे है जीरो टॉल्रेंस की बात कर रही है नितिस गवर्णमेंट तो इस विशे को गंभीरता पुरवक उन्हें लेना चाहिए तो मेरा यही एक मानना था और इसमें कहीं न कहीं परिक्षा नियंतरक भी और जो अध्यक्ष हैं जो मैनवल चेकिंग की बात कर रहे हैं वो भी इसमें कहीं न कहीं किसी भी अस्तर से तुरूटी के जरूर सिकार हुए हैं चाहे वो जैसे भी हो तो ये दोनों भी मेरे हिसाब से जाच के दाइरे में आएंगे BPSC की जो cut-off है वो 113 नंबर बहुत जादे हाई है और ये चीज़ जो है एस्टुरेंट्स को खाल रही है क्योंकि कई अच्छे अच्छे एस्टुरेंट्स इसके कारण बाहर हो गए है 113 मार्क्स बहुत कम नहीं होता है क्योंकि मेंस की तयारी भी करनी पड़ती है एस्टुरेंट्स को और ये कहना अध्यक्ष के द्वारा मेडिया में कि जो रेलवे की तयारी कर रहे है या फिर अधर तो मेरा मानना है कि ये सब ठीक नहीं है ये सब सरकार के अस्तर से एक फॉर्मेटी तरीके से होना चाहिए इस तरह से नहीं करना ठीक है एस्टुरेंट्स के आप राई लेंगे मतलब किसी को हमें मारना है तो हम उसी से पूछें कि कैसे मारे तुम्हें बताओ इसमें से कोई एक उप्सन सेलेक्ट करो ठीक है तो ये तरीका ठीक नहीं है आप एस्टुरेंट्स से राई ले रहे हैं और फिर उसी के नीचे आप ये भी लिखे हैं कि हम इसे मानने के लिए बाद ही नहीं है हम अपने हिसाब से करेंगे तो फिर इसका क्या मतलब रह जाता है कुछ मतलब नहीं रह जाता है हमने भी पढ़ा है जो 68th PPSC के आपने notification निकाली है तो ये सब तरीका ठीक नहीं है इस सब में आप बदलाव करें और ऐसा बदलाव करें जो सर्वमान्य हो सब के लिए ठीक हो ये नहीं कि किसी एस्टुडेंट से हम राई ले रहे हैं हम ये कह रहे हैं कि हम आफी के हिसाब से चलेंगे और फिर रिजल जब निकालते हैं तो कटफ आज 113 है कल को 120, 118, 119 कर दीजेगा अंदर जो खेला चल रहा है वो चली रहा है आपका तो फिर बाहर में ये कहना कि हम ढोल पीटना कि हम बहुत पारदर्सी है बहुत पारदर्सी तरीके से हमने एक्जामनेशन को कंड़क्ट करवाया है ये सब ठीक नहीं है इस सब पर ध्यान देने की बात है और यदि किसी भी अस्तर से BPSC आयोक के अंदर चाहे वो प्रिलिम्स परिक्षा का हो मिन्स परिक्षा का हो या फिर इंटर्व्यू का हो अगर आपके तरफ से तुरूटी होती है तो ये तुरूटी बहुत ही निंदनिय है बहुत ही गंभीरता पुरवक इसको लिया जाना चाहिए सरकार के द्वारा भी और students के द्वारा भी students अपना काम कर रहे हैं वो सरक पर उतर कर BPAC office आज गए उन्होंने अपना delegation team जो उनका बनाया था तीन लोगों का बनाया गया था उन्होंने अपना ग्यापन जो है अध्यक्ष को शौपा है और सरकार से भी वारता करने की ये लोग कोसिस करेंगे तो ये सब बातचीत है आज की जो हमने देखा है इसमें ठीक है तो आगे का आप लोग जो है नियाई पालिका में जो जाने का विशे है उसको थोड़ा कम करें और इसको प्रयास करें कि सरकार के अस्तर से ही या फिर CBI जांच की मांग कर इसको उसी के हिसाब से इसको आप लोग करें ताकि आगे फिर 68, 69 में ऐसा नहीं हो और जो लोग काफी समय से आयोग में बैठे हुए हैं उनका तबादला भी होना चाहिए और जो लोग इसमें लिप्त हैं ज़िस सरकार अपने अस्तर से करना चाहती है तो उसको तुरत बर्खास्त करें क्योंकि ये बहुत छोटा मामला नहीं है बहुत ही संगीन मामला है थैंक यू इस वीडियो में इतना ही फिर अगर कोई ऐसी हमें जानकारी मिलती है तो हम आपनों को बताएंगे